मनहूस दिन था जिस दिन मेरे पापा हमारे पूरे परिवार को छोड़कर चले गए। कारण कुछ खास नहीं था, उनको Diebities थी। कैसी Diebities थी? हाई लेवल मेंटेन रखते थे वो Diebities. काफ़ी दवाई खाने के बावजूद, इंसुलिन का इंजेक्शन लेने के बावजूद भी उनके Diebities पर कभी उनका कंट्रोल नहीं हो पाया। रीजन साफ था, उनको चलना पसंद नहीं था। मैं विकास रंजन, बेगूसराय बिहार का रहने वाला, जापान में टोक्यो में पिछले तीन साल से कार्यरत हूँ। पेशे से सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ। मुझे जापान में आने के बाद जो सबसे अच्छी बात लगी वो है जापानीज़ लोगों का Life साइकिल। यहाँ तैंतीस प्रतिशत लोग सिक्सटी से ऊपर के एज ग्रुप के हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट लोग सिक्सटी फाइव से ऊपर के एज ग्रुप के हैं और ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास के लोग सेवेंटी फाइव एज ग्रुप के हैं। कारण स्पष्ट है, वो चलना पसंद करते हैं। ऑन एवरेज एक जापानीज कम से कम दिन में दस से बारह किलोमीटर चलना पसंद करते हैं और वो चलते भी हैं। जहाँ जो दूरी वो चलकर नहीं पूरी कर सकते वो साइकिलिंग करते हैं, साइकिल से जाना पसंद करते हैं। उनका Fitness देखने लायक होता है, उनकी फुर्ती देखने लायक होती है। हमारे जितने भी जापान में रह रहे वृद्ध लोगों को हम लोग देखते हैं जो ओल्ड काफ़ी एज ग्रुप के होते हैं, वो भी किसी चीज़ का सहारा लेकर नहीं चलते हैं, क्योंकि उनकी फिजिकल एक्टिविटी इतनी होती है कि वो फिट रहते हैं और उसका कारण स्पष्ट है, वो चलते हैं। आस्था फाउंडेशन के सदस्य और उनके जितने भी वॉलंटियर्स हैं, उनके कुछ एक सदस्य के माध्यम से मुझे इस मुहिम की जानकारी मिली, जिस मुहिम का नाम है Walk For Life. कल Patna में उन लोगों ने एक बहुत ही बड़े स्तर पे एक जागरूकता अभियान चलाने का इनिशिएटिव लिया है। उस इनिशिएटिव के थ्रू उनकी कोशिश है लोगों में एक अवेयरनेस फैलाएं, लोगों को बताएं कि आपके चलने से आपके Diebities पर कितना कंट्रोल रखा और किया जा सकता है। मैं विकास रंजन, बिहार झारखंड एसोसिएशन ऑफ जापान का एक सक्रिय सदस्य भी हूँ, इसलिए मेरा Patna और Patna में हो रहे जितने भी हमारे एक्टिविटीज़ हैं उनसे खुद ब खुद एक जुड़ाव महसूस करता हूँ। मेरी शुभकामनाएं हैं कि आस्था फाउंडेशन इसी तरह से इस जागरूकता अभियान को चलाए रखें और आप सबसे एक निवेदन है, Walk For Life.